है यहां पर हमारे स्क्रीन पर हम एक वर्ड देख रहे हैं लिखा हुआ है फ्री एक ऐसा वर्ड जिसको देखते ही सब की आखे खुल जाती है और हमारा फोकस इस पर हो जाता है कि फ्री में हमें क्या मिल रहा है सबसे important चीज़ क्या है कि दूसरी main product को भूल के हम free के उपर जादा focus करते हैं जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि बच्चों की pencil में rubber free आती है तो prefer हम कौन सी pencil करते हैं वो rubber वाला pencil बच्चे prefer करेंगी कि नहीं इसमें ये rubber है ये वाला मुझे चाहिए और free का इतना impact पड़ता है कि छोटा product हो या बड़ा product हो importance हमारी क्या होती है free में क्या मिल रहा है वो पहले देख लेते हैं वो पहले समझ लेते हैं अगर वह attractive लगा तो main product भी खरीद लेंगी तो यहां पर हमारे सामने क्लाइन लिखी है क्या आप free में अपने business की marketing करना चाहते हैं if yes reply with yes or no अगर आप सच में आप जानना चाहते हैं कि free में आप अपने business की marketing कैसे कर सकते हैं विना पैसे खर्च किये भी आपका business की marketing होती रहे और आपको कहीं ना कहीं से clients मिलने लगें तो कैसा रहेगा यह सब हम क्या कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं उसका answer यहां है कि Google की services बहुत सारी ऐसी होती हैं जो हमें free में offer की जाती है Google हमें free में बहुत सारी services देता है जो हमारे business के लिए हम use कर सकते हैं अपने business को expand कर सकते हैं उन free software को use करके उन free services को use करके हम अपने business को automation पहला सकते हैं बहुत सारी चीज़े हमारी मेहनत बचेगी और हम अपने business के उस time को अपने marketing में लगा सकते हैं तो Google आज की date में आपने देखा होगा हर कोई पहले यही बोलता है कि Google कर लेते हैं Google कर लेते हैं या Google पर ढूंडिये Google पर इस चीज़ के बारे में ढूंडिये आपको कुछ नया business कुछ product लेना है कुछ service लेनी है सीधा सबसे पहले क्या होता है कि हम Google पर ढूंड लेते हैं इसकी सबसे nearest shop कहा है मेरे घर के आजपास मेरे घर के सबसे नजदीक में कौन-कौन से options अवेलेबल है कौन-कौन से sellers इस चीज़ को लिस्ट करके बैटे हैं Google पर तो क्या आप लोग जानना चाहेंगे कि Google पर कौन-कौन सी ऐसी service है जो मुझे free of cost मिलती है और मैं उनसे अपना business बढ़ा सकता हूं इससे पहले हम थोड़ी सी बात करेंगे digital marketing के बारे में देखिए digital marketing आज के date में जाने अन जाने हर कोई कर रहा है वो कैसे जैसे सबसे simple एक option है हमारे पास WhatsApp जो अभी हल फिलाल बहुत चर्चा में रहा WhatsApp के data privacy के बारे में भी आप लोगों ने बहुत सुना होगा उन चीजों के बारे में बट फिर भी हम लोग खूब WhatsApp यूज करते हैं और उसका सबसे easy method यूज करनेगा है कि आप अपना status पर लगा दीजे जो product में आप deal करते हैं जिसको interest होगा वो आपको approach करेगा या दूसरे तरीके broadcast list होती है product कोई लोग होते हैं जो group बनाके WhatsApp को use करते हैं तो basically यहां पर main focus point है digital marketing हम अपने phone में कुछ ऐसा कर रहे हैं जो सामने वाला अपने उसके phone में देख पा रहा है मतलब हमने अपने product की marketing को already digitalize कर दिया है तो digital marketing से क्या benefit हुआ आपको कहीं जाना नहीं पड़ रहा आप घर बैठे marketing कर रहे हैं and सामने से आपको response भी उसी तरीके से आता है digital presence क्या आप लोगोंने अभी तक अपनी कोई digital presence बनाई है आप लोग digital presence का मतलब यह होता है कि क्या हम ऐसे platform जो आज internet पे easily available है general public छोटे बच्चे से लेके senior citizen तक भी उनका आराम से use कर पा रहे हैं ऐसा कुछ digital presence आपने बनाया अपना अगर अभी तक नहीं बनाया है तो आप बहुत पीछे रह जाएंगे because आने वाला टाइम इन सभी चीजों के लिए बहुत important है और बहुत तेजी से समय बदल रहा है especially अगर हम 2020 की ही बात करें तो corona आने की वजह से घर से निकलना जब बंद हुआ था हर चीज आप digitally मंगा सकते थे अपने घर तक दवाई हो या खाना हो या राशन हो हम जिस भी चीज पर चाहें बहुत सारी ऐसी एप्स बन गई थी जो हम यह सर्विस देने लगी थी उन लोगोंने क्या अपना फायदा उठाया corona आने वाला यह तो किसी को नहीं पता था बट उन्हों इसको बहुत सारी ऐप्स हैं जैसे स्वीगी है जो मैटो है कोरणा के टाइम पे उनका में काम तो बंद हो गया था क्योंकि वो फूट डिलीवरी ऑप्शन देते हैं रेस्टोरेंट से खाना लेते हैं और होम डिलीवरी देते हैं बट उस टाइम पे उन एप्स ने ग्रॉस उस डिजिटल प्रेजेंश को उन्होंने लिंक कर दिया नए काम से और उस टाइम पे भी उन लोगों ने बहुत काम किया बहुत सारे आपको आज की डेट में इंशॉरेंस फील्ड से ही ऐसे लोग मिल जाएंगे जो अपनी बहुत अच्छी डिजिटल प्रेजेंश बनाके अपना data building की अपने audience create किया and उन audience से आज interact करते हैं YouTube इसका एक बहुत अच्छा medium है जहां पर आप देख सकते हैं कि millions of millions subscribers हैं लोगों के and वो एक video डालते हैं और एक घंटे में ही उनके लाखो व्यूज आ जाते हैं ऐसे ही एक बहुत अच्छा medium है हमारे पास वो है Google जबकि YouTube भी Google का ही है बट Google की अपनी एक अलग एक और platform है जो Google My Business कहलाता है उसके बारे में आज हम आगे बात करने वाले हैं क्या आप लोगों को पता है कि आपकी जो prospects हैं या जो लोगों से आप बात चीत करते हैं वो लोग शायद इस product को जो आप उन्हें approach करते हैं उसको वो online भी ढूंडते हैं या उन्होंने online उस product के बारे में कहीं न कहीं पड़ा होगा अगर आपको आइडिया होगा ही होगा विकॉज आज की date में लगवग हर इनसान एक बार online जरूर सर्च करता है आप अपना ही example लिजिए आप अगर अपने mobile को use करते हैं तो कहीं न कहीं आप दिन भर में Facebook भी चलाते हैं Google भी चलाते हैं तो कुछ ना कुछ ऐसी services हैं ऐसे products हैं जो आप online जाके सर्च करते ही हैं नो doubt आपको याद रहे या ना रहे या बिल्कुल 100% है या हमारी family में से कोई ना कोई जरूर online जा रहा है और किसी और का prospect बन रहा है तो क्यों ना हम इन prospects को अपने पास लेके आएं ये तो बात हुई prospects की दूसरा side अगर आप इसका देखेंगे तो competitors मेरे जैसा काम जो दूसरे लोग करते हैं जो हमारे जैसा काम करते हैं उन में से जो लोग internet की दुनिया पे भी अपने आपको लेके आ रहे हैं आप समझे कि हमसे वो कितने आगे हैं वो हमसे एक स्टेप ऊपर चल रहे हैं हम अभी एक limited circle में काम कर रहे हैं उन्होंने अपने मार्केट को globally लेके चले गए अपने मार्केट को वो तो अगर मेरे prospects और मेरे competitors दोनों ही online हैं तो मैं तो बीच में कहीं picture में हूँ ही नहीं तो आप लोग समझे prospect online है competitor online है दोनों आवस में मिल सकते हैं वहीं deal हो जाएगी आप कैसे compete करेंगे अगर आप अपने अपनी online presence ही नहीं बना रहे हैं तो अब यहां पर important क्या है कि अगर आप भी online आ जाते हैं तो हम competitors की line में खड़े हो गए and फिर जो prospects हमारे पास आ ही नहीं रहे थे अब हम उन्हें भी approach करना शुरू करेंगे and कहीं न गई हम दूसरे competitors के clients भी अपने पास लेके आ सकते हैं because मेरी भी online presence है मैं भी advance activities कर रहा हूं हां इन सभी चीजों का आपके काम पर बहुत असर पढ़ने वाला है because हमारा जब prospects online search करते हैं तो वो क्या search कर रहे है अगर online demand generate हो रही है तभी तो competitor सर्वाइब कर पा रहा है कोई तो वो दोनों चीजों को हमें देखके आज यह समझना हुआ कि online digital marketing कितनी जरूरी होती जा रही है साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-स इन चीजों को जरूर अप्ट किजिए आगर आप लोगों को एक छोटा सा मैं शेयर करता more than 50,000 consumers, 50% से ज़्यादा consumer जो लोग हैं जो सामान खरीते हैं वो online search करते हैं local business के लिए मतलब मेरे घर के पास ही service चाहिए मुझे मेरे घर के पास ही product चाहिए मैं सबसे easy क्या कर सकता हूँ दो तरीके हैं या तो मैं किसी से पूछूँ या मैं खुद market में निकलूँ और एक survey करके आऊं दुकान दो तीन दुकानों में जाऊं समझूं उनको वापस लाऊं या दूसरा तरीका जो आज ज्यादा popular है क्योंकि हर किसी के पास mobile है अपने facility है internet की सुवीदा है वो लोग internet पे search करते हैं and search करने के बाद local business जो उनको मिलते हैं उन्हें वो business देते हैं या वहा बड़ा amount है 50% जो 0 से 50 already हो चुका है आने वाले समय में ये और भी भड़ेगा ठीक है 80% से ज्यादा लोग online reviews पे trust करते हैं पहले के time पे क्या था popular हमने अपने friend relative से सुना है कि वो दुकान की मिठाई बहुत अच्छी है और उसी से आप भी अपने लिए लिजिए या आप भ लाइव रिव्यूज है उस brand के अगें सपोज जैसे डेली में एक नाम बहुत फेमस है बंगाली स्वीट यह आप लोगों ने देखा ओ फिकी अटरियम के पास है भारा खंबा उनका बहुत अच्छा review आपको मिलेगा अगर आप देखेंगे online क्या हो रहा है कि लोग direct review डाल में या एक example लूँ मैं अगर जोमैटो का जोमैटो ने ऐसी service start करी कि लोग dinner करने आएंगे या हमारा खाना खाएंगे और उस restaurant के लिए अपना feedback देंगे बहुत सारे लोगों का earning source है वो इस चीज़ को इतना उपर ले जाते हैं कि वह वहीं से reviews के भी पैसे उनको मिलने लगत लोग especially restaurants बुलाते हैं उनको कि हमारा खाना कैसा है आप चक्के बताएं और एक हमें अच्छा review दीजे बिकॉज आपके online review पे लोग trust करते हैं और आप जो डिश डालोगे वहाँ पर अगर आपको पसंद आई तो लोग आखे उसकी demand करेंगे 80% से ज्यादा लोग आज के time पे online reviews पे trust करने लगे हैं 50% से ज्यादा search जो होती है गूगल map के ओपर गूगल map आप सभी नहीं use किया होगा more than 50% लोग क्या करते हैं address phone करके नहीं पूछना सीधा map पे डाला मुझे इस office जाना है मुझे या फिर showroom जाना है कहीं घूमने जाना है किसी particular location पे जाना है तो वो क्य करेंगे डारेट गूगल map पे जाएंगे और वहां पे जाके search करेंगे अब क्या होने वाला है कि अगर आप already Google map के उपर हैं तो आपको इतना बोलना है कि Google my name मेरे बारे में आप Google करिए आपको मेरी location मेरा contact details मेरे reviews सब चीज online मिल जाएंगे आप पहले वह देख लीजे and then फि Google map के उपर हैं आपके नाम पे क्लिक करने से ही आपका navigation का पूरा address आजाता है कि कोई कहीं भी हो आपके पास तक easily पहुंच सकता है जब आप यह सारी चीजें अपने clients से पहली meeting में ही share करेंगे या pre information की तरह इसको use करेंगे कि आपने यह सारा उसके email के उपर share कर दिया WhatsApp के उ psychologically इस तरीके से client के subconscious mind में घुच जाएंगी कि बातें की हाँ एक established कोई person है जिसके साथ हमें कोई business meeting करनी है या कुछ business dealing करनी है यह चीजें क्या होंगी कि वह पहले ही feedback पढ़ लेगा तो आधे questions उनके वहीं कातम हो जाते हैं and क्या करने वाले हैं और पिर आपको दूसरे नज गूगल पे भी registered है गूगल पे भी लिखा एक public number है वो मतलब एक genuine person है आप और आपके पास 1000, 2000, 5000 आपके पास review आएवे हैं इतने सारे लोगों को आपने already service दी हुई है positive stars है तो क्या होगा ultimately आप trust generate करेंगे उसके trust का level यहाँ पहुँच जाएगा मतलब एक विश्वास के आप जब बैठेंगे वहाँ पे customer को पहले ही पता होगा कि service में तो कोई quality नहीं है अभी हमें product पे discussion main करना है या मेरी need के हिजब से मुझे discussion करना है यह trust जो है अपने आप ही build हो जाएगा आपको वहाँ पे बैठके बताना नहीं पड़ेगा कि मेरे को इतने awards मिले हैं मैंने इतने लोगों को treat किया है मैंने इतने लोगों को service दी है इस तरीके से तो वह बहुत सारे questions या conversation के ऐसे parts जो लोगों को करना पड़ता है जाके आपके पहले ही हो जाएंगे and client आपको बुलाने में भी hesitate नहीं करेगा गूगल की मदद से क्या आप लोग brand बनना चाहते हैं if yes please reply क्या आप सच में Google की मदद से free software है उसकी मदद से अपने आपको एक brand बनना देखना चाहते हैं क्या आप बन सकते हैं because सबसे अच्छी part क्या है कि Google हमें free traffic भी देता है मतलब में आपने जो वहाँ पर keywords यूज की है जो भी आपने लिखा है उसके अंदर उन चीजों पर जब कोई search होता है तो Google की artificial intelligence इतनी strong है इतने अच्छे software उन्होंने develop किये हुए है कि हमारे अपने आप धीरे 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 फ्री traffic जनरेट होने लगता है एंड हमारे जो लिस्टिंग है प्रोफाइल है उसके ऊपर अपने आप traffic आता है और धीरे धीरे कहीं ना कहीं वह हमारा convert होता है एंड conversion के बाद हमारा तो गूगल माई बिजनस लिस्टिंग ये एक ऐसी चीज़ है जो आज की डिट में बड़ी से बड़ी कंपनी भी इसको करती है और अगर हमारा इनिश्यल स्टार्ट अप जैसे कर रहे हैं हम लोग डिजिटलाइजेशन का तो हम इसको जरूर यूज करें गूगल माई बिजनस मेरी तरफ से तो एक पर्टिकुलर रिकमेंडेशन है कि आप इसको कुछ और करिये ना करिये बड़ गूगल के इन सर्च इंजन के उपर जब हम खुद की लिस्टिंग करते हैं उसके मैप पे भी आउटमेटिकली वो पहुँच जाएगा तो हमारी सर्वीस हमारे प्रोड़क्स से डिलेटेट जो भी चीजे हूंगी गूगल अपने आप जो लोग उनको सर्च कर रहे हैं उनको पुश करता है इसको बोलेंगे push service हमारी, खुद वो लोग खींच रहे हैं हमारी चीज़, हम उनको बार-बार कुछ नहीं कह रहे हैं, जिसको जरुवत है वो आएगा और इसको ढूंड के लिके जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि Google पे listing करनी क्यों जरूरी है, बिकॉज आज के date में अखेला ऐसा search engine है, जिस पे हर वक्त कोई न कोई काम होता रहता है, हमारे android phone में आप देखेंगे कि खुद ही आप एक बार कोई चीज़ सर्च करके रख दीजिए, अपने Google Chrome में जैसे आप लोग के पास यह Google search का जो option आता है, थोड़े टाइम बाद आप देखेंगे आपके YouTube के उपर उस चीज से related advertisement या उस चीज से related videos आनी लगेंगी, because उस artificial intelligence ने, क्योंकि एक ही company का part है, आपका data उस data पर काम किया, और YouTube के उपर वो process हो गया, और उसके बाद आपको जो चाहिए, आप एक बार एक तरीके का एक वीडियो देख लीजिए, आपके my business page भी, इसी तरीके से हमारी help करता है, अपने business के लिए, यहाँ पर सबसे अच्छा क्या है, कि free है, एकदम free, कोई पैसा नहीं, unless until आप advertisement लगाना चाहें, बट मैं तो recommend करूँगा ही नहीं, because need ही नहीं है, because क्या होगा, कि Google के, आप Google के उपर खुड ही जा रहे हैं, और अप अच्छी service देता है, आप चाहें, तो इससे service ले सकते हैं, देखें, एक चोटा सा example है, Google माई business page का, जैसे हम लोगों ने अपने business का किया, या हम बोले तो KM Sales Academy, आप सब ने, अब तो जो लोग associated हैं, जो लोग रोज channel पर आते हैं, आपने नाम सुना होगा, तो Google पर हमारी location दिखाता है ये, और उसके बाद पूरा proper यहां पर क्या-क्या हमने डाला है, किस-किस तरीके से है, आप हमारी ratings भी देख सकते हैं, 4.8 ratings लगभग 5 star के पास हमारी ratings हैं, ये reviews आप लोगों से ही मिले हैं, आप इस session के बाद चाहें, तो हमें reviews और भी दे सकते हैं, अपना जो भी आपको लगे, ये feel होता है हमारे चैनल पर आके जो information आपको मिलती है, rating plus review दोनों चीज़ें आप वहाँ पर अपने दे सकते हैं, दो पार्ट होते हैं, एक होतार rating, एक होतार review, rating और review में difference यहीं है कि एक खाली stars हो गए और एक review हो गया, मतलब आपने type कर दिया, या जैसे बात क्या होगा कि हमारा location तक आपको पूरा direction मिल जाएगा कि किस तरीके से काम करें, किया जाता है, देखिए उसका एक example मैंने लिया, जैसे policy bazar, सभी ने इसका नाम सुना है, 771 views हैं इस पे only, अभी तक 3.2 rating से, तो आप चाहें तो इसको compete कर सकते हैं, विकॉज आपके जो clients हैं, जो आपके अपने जिन लोगों को आप लोगोंने services प्रोवाइड की हैं, आज तक आप उन सब से इसके लिए मांगिए reference कि कि मुझे आप अपना feedback प्रोवाइड कीजिए, अपनी rating दीजिए, Google map के ओपर policy bazar इस तरीके से listed है, और उसका पूरा address यहाँ पर है, mobile उसका contact number यहाँ पर है, सारी location सब कुछ यहाँ पर है, तो यह क्या चीज है कि हमको कैसे पता चला, हमने just Google पर डाला policy bazar, policy bazar जैसे यह आप डालेंगे, अपने आप Google my business page की listing को लेगी, वहाँ पर यह सारी information आपको दिखती है, यह just एक general मैंने ऐसे ही share किया था, इसमें किया मैंने insurance agent near me, अगर आप लोगोंने सुना हो near me, search जब भी आप करेंगे, तो आपकी Google location के सबसे पास, जो लोगोंने अपनी listing कर रखी होगी, उन लोगों का नाम आपको दिखाया जाएगा, यहाँ पर आपको तीन option दिख रहे हैं, सबसे उपर, सबसे पास यह गोकुलपूर आ रहा है, यह क्या है, देखें, डारेक्ट नंबर आ रहा है, उनका, कोई भी चाहिए तो इनने contact कर सकता है, यहाँ पर इनके पास 5 स्टार रेटिंग है, 6, यहाँ पर 4.8 रेटिंग है, website बनी हुई है, directions भी है, यहाँ only direction है, यहाँ यहाँ डारेक्शन है, incomplete listing है, कोई review नहीं है, किसी भी मुझे चाहिए, मैं जानता हूँ या नहीं जानता हूँ, इसके बारे में मैं जाऊंगा Google पे, और मैं search कर लूँगा, और search करने के बाद, immediately मैं वहीं decide कर लूँगा, कि मैं इस इस से मिलूँगा, बाकी को मैं cross कर दूँग, क्योंकि मुझे उनके online reviews समझ में ही नहीं आ या मेरा वो trust वो बना ही नहीं पाए online, ठीक है, post regularly on Google my business, यहाँ पर सबसे आपको Google my business क्या देता है, बहुत सारे options देता है हमें, जैसे आप regular post डाल सकते हैं, आपने कुछ special offer निकाला, आप वो offer डाल सकते हैं, कोई नया product आप launch करा सकते हैं, आपको कुछ award मिला, कुछ recognition मिला, तो उसको जरूर आप photos वहाँ पर डाल के रखिये, because क्या होगा, कि client वही तो देख के हमें, हमारे उपर भरुसा करेगा, अगर stars के साथ, ratings के साथ, और अच्छे photos, recognition मिलेंगे, तो उनको लगया कि हाँ, इनको awards भी मिलते हैं, इनका काम बहुत अच्छा है, service बहुत अच्छ है, तो regular कुछ नकुछ, कुछ नकुछ हमें वहाँ पर post करना होना चाहिए, जिससे हमारा data building भी होगा, और आगे आने वाले time पर, वो SEO का काम भी करेगा, देखिए, policy बाजार का ही screenshot है, बहुत जादा नहीं है, अगर हम देखें तो, but इन्होंने इस पर इतना focus किया नहीं है and 3.2 star rating है यहां पर, और कुछ ratings आप देखेंगे, यहां पर 1 star की rating है, यहां पर 4 star की rating है, तो जिसको जैसा समझ में आता है, या जिस client के साथ, रंजन जी का message आया है मारे पास, I have used Google my business, but I have noticed one vital negative point that I can't know the details of the interested viewers, no mobile number etc, viewers are shared to advisor, true, यह ऐसा ही रहता है sir, because यहां पर क्या होगा, आपका number वहां पर होगा, तो जिसको call करना होगा, वो direct आपको call करेगा, या आपके साथ अपना information, आपकी website या आप जो महां पर message box भी एक होता ह है, उसमें share करेगा, ऐसे कोई directly आपको भी नहीं देगा, because जिसको चाहिए, या मैं भी कभी number रून दो, तो मैं direct अपने mobile से call करता हूं, उस number में कि मुझे आपका number Google से मिला है, मैंने आपकी profile देगी थी, मुझे अच्छा लगा, और हमें यह service के बारे में थोड़ा बताओ, और किस तरीके से हमें service provide करते हैं, इस तरीके से रहता है, चिक है मैं आपर जो बता रहे था है, यहाँ पे किसी को अच्छा लगा, तो नहीं लगा, तो वन रिव्यू अच्छा लगा, तो फोर स्टार्स, तो इस तरीके से लोग अच्छा रिव्यू भी, देंगे, और बु इंदिविजोल और कॉर्परेट्व इस तरीके सें हम अपना फोटो के साथ वहाँ पर अपना products भी showcase कर सकते हैं कि आपको अपने जो जो products में आप deal करते हैं उन products की photo के साथ या poster बनाने के साथ आप वहाँ पर उनको showcase कीजी ठीक है एक और service एक और free service जो Google हमें देता है और उसके लिए हमसे एक single पैसा भी charge नहीं किया जाता है वो है Google Forms इतना effective है कि आप इसे बहुत ही अच्छे तरीके से अगर use करते हैं इस पर focus करते हैं तो आपकी बहुत सारी prospecting Google Forms के थूँ ही की जा सकती है because Google Forms में आप अपना पुरा का पुरा form एक develop कर लीजिए आप जब इनको spread करेंगे WhatsApp के थूँ या आपके Facebook के थूँ या दूसरे medium के थूँ लोग इस पर आपको response करते हैं response जहाँ पर जैसे लिखा है वो response आपका यहीं आके store हो जाता है and इसका advance feature क्या होता है कि Google आपको एक पूरा Excel sheet बना के दिता है वो Excel sheet भी आप अपने काम के लिए use कर सकते हैं and उसको आप बहुत अच्छी तरीके से maintain कर सकते हैं जो questions आपको पूछने हैं हर question की पूरी list आ जाएगी इसे mobile number, email ID, XYZ जो भी आप डालना चाते हैं जिस भी तरीके की prospecting करना चाते हैं उन चीजों में आप Google Form को जरूर use कीजिए बहुत effective ली चीज़ है मेरा जो session रहता है वहाँ पर मेरा focus area रहता है Google Forms को कैसे एक तो नई prospecting कैसे करनी है इससे उस पर थोड़ा सा and दूसरा important की अगर आपके पास already clients हैं उनको आपको service देनी है तो आप उन्हें Google Forms के थ्रूप भी service दे सकते हैं साथ में साथ में आप Google Forms को upsell या crosssell के लिए भी बेच सकते हैं because आप awareness campaign चला सकते हैं कि नया product आया क्या आपको इसके बारे में मालुम है यहाँ पर एक question आया हमारे पास सौमेन पाल एलाइजी गूगल फॉर्म में डोमेन चार्जिस मांग रहा है सर गूगल फॉर्म एकदम फ्री रहता है उसमें कोई चार्जिस आपके नहीं लगेंगे बनाने के लिए सिर्फ आपको एक इमेल आइडी चाहिए और आप उसको जैसा मर्जी डिजाइन कीजिए जितना मर्जी बड़ा डिजाइन कीजिए कोई चार्जिस नहीं मांगता सो गूगल केलेंडर आगर 90 लोग आज के डेट में या 80 लोग मेरे इसाब से एंड्रोइड फोन यूज करते ही करते हैं बाकी रेस्ट ओफ डट लोग जो है वो एपल या दूसरे प्रोड़क्स यूज करते हैं जहां पर केलेंडर या ऐसे साल फोन नहीं होते जो स्मार्ट फ फोन है गूगल इन बिल्ट कैलेंडर आपको फ्री ओफ कॉस्स देता है कहने को यह सिर्फ एक कैलेंडर है बट आप इसको अगर एफेक्टिवली यूज करें तो आप इसको इस कैलेंडर के थूँ आप अपने क्लाइंट के कैलेंडर में डारेक्ली मतलब उसके फोन में आटमेटिक हो जाएगा मीटिंग डिमांडर डॉक्यमेंट कलेक्शन वाले टाइम पर या जैसे चेक आपको जिस दिन कलेक्ट करना है फाइनल मीटिंग है तो उन स्पेशल डेज जो लास्ट एकदम लास्ट नेल होता है कि आप इसको करो और हमारा सेल कांफर्म तो वहां आप ऐसे ट्रिक्स कीजिए क्लाइन के साथ की क्लाइन भी बोले हां जैसे आपको लास्ट मिटिंग करनी है डॉक्यमेंट और चेक लेगने ही है लास्ट में तो हम पहले ही उसको बता देंगी एक मैं क्या कर सकता हूं कि मैं उस दस बजे का रिमांडर लगा कि उसको पहले ह कर दिया कि यह पर्टिकुलर डॉक्यमेंट्स आप कलेट करें के दखिए हमारी दो बजे की मीटिंग है मैं मीटिंग में आऊँगा हम लोग इस पर डिसकुशन करेंगे जो भी लास्ट डाउट्स हैं और यह डॉक्यमेंट्स में आप से करेंगा तो बहुत ही प्रोफेशन मैंने अपने पास से यह रिमेंडर किया तो वह एक बहुत प्रोफेशनल लुक आपको देगा और बड़ा ही फायदा होने वाला है एक दिन का हम आपकी जो भी बिजनस पर्सनल ब्रैंडिंग है इसके उपर पूरा एक दिन का हमारा यह सेशन रहता है जिसमें गूगल माई को बताने वाले तो गूगल फॉर्म में क्या रहता है कि गूगल माई बिजनस कम्प्लीट लिस्टिंग गूगल फॉर्म को कैसे यूज करना है गूगल कलेंडर के क्या ट्रिक्स है एंड गूगल कीप एक ऐसा सोफ्टेयर जो आप अपने टूडू लिस्ट के लिए यूज कर सकते हैं बहुत ही अच्छे से आप अपना टूडू लिस्ट बना सकते हैं आप जो मिटिंग करके आ रहे हैं उसका पूरा रिकॉर्ड रखिए क्लाइंट को खुद वहीं से गूगल कीप एस शेयर हो जाएगा यह सारे चीज़ें इतनी प्रोफेशनल होती हैं धीरे धीर से और बहुत मज़ा आएगा जैसी कि आप मीटिंग से निकले उसके घर से बाहर अपने वहीकल तक आएंगे वहां आने तक आप यह पांच मिनट के अंदर काम कर सकते हैं आप उनके आफिस से निकले लिफ्ट के अंदर आपने यह काम किया गूगल क्लीप पे कुछ आपने काम में मैंने कुछ टाइम सर्विस की है वहां पर हमारा गूगल लोकेशन तक ट्रैक होता था कि आप कहां जा रहे हो और कहां पर आप मीटिंग कर रही हो जैसे ही मीटिंग हमाई एप से अपना इंपूट करना होता था उसको इनपूट करते ही क्लाइन के पास एक थैंक्य क्यूट को पता कैसे चल जाएगा कि मीटिंग नहीं होई और कुछ ऐसे ही फ्रॉड हुआ है तो ऐसे ट्रैक रखने के लिए कंपनी लाखों रुपे खर्च कर रही है अपने आज की डेट में जो हमें गूगल फ्री ओफ कॉस्ट दे रहा है तो क्या आप लोग ब्रैंड ब 19 यानि कि कल टूस्टे शाम को साढ़े साथ वजे हमारा ये सेशन है जो लगभग बेड़ से दो घंटे का रहता है अगर आप लोग इन सभी चीजों के बारे में और डेफ में जानना चाहते हैं और उन्हें इस तरीक इसे क्या ट्रिक्स और ट्रिक्स हैं उसकी वो जानना समझना चाहते हैं अपने बिजनस में उसको इंप्लिमेंट करना चाहते हैं और अपने आपको एक ब्रैंड बनाना चाहते हैं तो आप लोग इस सेशन को जॉइन कर सकते हैं इसके लिए आपको रजिस्टर करना होगा 9818294653 के उपर only 199 रुपीज and Google पे या फोन पे आप हमे कर सकते हैं ये पेमेंट करने के बाद आप अपना नाम मोबाइल नंबर और सिटी हमें वट्सेप कीजिए विद स्क्रीन चॉट आफ डेट पेमेंट ये पूरा हम सारा का सारा डिसकेशन जो रहेगा गूगल माई बिजनस पेज गूगल फॉर्म्स गूगल केलेंडर ट्रि पर आप गूगल पर या फोन पर की थूर रजिस्टर करा सकते हैं चार्जिस ओनली वन हंडेट नंटी नाइन इसके बाद एक स्क्रीन शोट शेयर करना है विद यूर नेम मोबाइल नंबर एंड सिटी सो क्या आप लोग रेडी है नया ब्रैंड बनने के लिए और अपने गूगल एरिया में धूम मचाने के लिए तो आप आए इस सेशन में मिलकर हम लोग सीखेंगे समझेंगे कि कैसे गूगल को एफेक्टिवली आज तक हमने तो यूज किया दूसरों को देखने के लिए बट अपने आपको भी हमें ब्रैंड बना सकते हैं तो थैंक्यू वेर सब्सक्राइब।